So hey guys welcome back to my channel vertex और आप लोग यहाँ पर देख सकते हो मैं Swift Booster app को ओपन कर लिया हूँ। Swift Booster app को ओपन करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो बूस्ट का ऑप्शन मिल जाती है। जो मेरा मेमोरी यूज हुआ है वह हुआ है सिक्सटी थ्री परसेंट। मैं इस पर क्लिक करता हूँ और अपने फ़ोन जो है उसे मैं स्कैन करता हूँ मेमोरी को। अभी मैं देखता हूँ कि कितना मेरा मेमोरी यूज हुआ है, जैसे ये स्कैन हो जाता है। मैंने आप लोगों के सामने ही दिखा दिया था। तो मेरे फ़ोन में 21 एप्लीकेशन इस समय अवेलेबल हैं और यहाँ पे क्लीन कर चुका है। तो इस app में आप लोग को थोड़ी बहुत एड्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं। अब ये एप्लीकेशन जो है फ्री एप्लीकेशन इसी वजह से। तो मेरा जो फ़ोन है वो यहाँ पे स्कैनिंग हो चुका है। इसी के साथ आप यहाँ पर देख सकते हो मेमोरी यूज जो है वो 47 परसेंट बता रहा है। नीचे में आप देखोगे तो यहाँ पर स्लाइड करने के लिए बोला है, वीपीएन का ऑप्शन मिल जाती है, इस पर आप क्लिक करते हो। इस पर क्लिक करने के बाद आप वीपीएन को भी यूज कर सकते हो। यहाँ पे आप लोगों को मिलेगी लोकेशन जो कि आप चेंज भी कर सकते हो और यहाँ पे कनेक्टेड का ऑप्शन है जो कि मैंने यहाँ पर डिस्कनेक्ट कर दिया। अगर आप भी कनेक्ट करना चाहो तो इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कनेक्टिंग होना स्टार्ट हो जाएगी। जब भी कनेक्टिंग होगी यहाँ पे आपको ग्रीन वाली सर्कल शो की जाएगी, जिससे आप ये पता लगा सकते हो कि आपका जो वीपीएन है वह कनेक्ट हो चुका है उस लोकेशन से जो यहाँ पे आप लोगों को लोकेशन शो की जा रही है। तो मैं यहाँ पर डिस्कनेक्ट करता हूँ और बाहर आता हूँ, मैं आप लोगों को और भी चीज़ें दिखाता हूँ। तो अब मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ यहाँ पर जंक क्लीन का। आपके भी फ़ोन में कुछ ना कुछ जंक होगा तो जंक पे क्लिक कर आप अपने फ़ोन की जितने भी जंक है उन्हें क्लीन कर सकते हो। अब यहाँ पे क्लीन इमीडिएटली का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर आप यहाँ से क्लीन कर सकते हो। लेकिन मैं यहाँ पर क्लीन करने वाला नहीं हूँ क्योंकि मेरे फ़ोन में कुछ फाइल्स वगैरह हैं जो कि डिलीट भी हो सकते हैं इसी वजह से। सीपीयू कूलर पर मैं क्लिक करूँगा। सीपीयू कूलर पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे जो फ़ोन की सीपीयू है उसे यहाँ पे कूल कर रहा है। कूल करने के बाद जो मेरा फ़ोन है ओवर हीट है काफ़ी ज़्यादा, तो उसे कूल कर कर ठंडे कर देगा, जिससे मेरा फ़ोन जो है गर्म नहीं होगा। अब सच में मेरा फ़ोन जो है वो गर्म है और पता नहीं ये ठंडा होता है या नहीं, ये तो मैं आप लोगों को नहीं बता सकता। ऐसी एप्लीकेशन काफ़ी कम ही काम करती हैं, वैसे तो मेरे ख्याल से शायद काम ही नहीं करती हैं। नीचे आप देख सकते हो बैटरी सेवर का ऑप्शन, इस पर आप क्लिक करते हो, आप अपने फ़ोन की जो बैटरी है उसे सेव कर सकते हो, ज़्यादा लॉन्ग टाइम के लिए चला सकते हो। तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हो स्कैनिंग हो रहा है। स्कैनिंग होने के बाद अभी यहाँ पर कुछ एप्लीकेशन मेरे फ़ोन में जो अवेलेबल है उन्हें स्कैन कर रहा है। 21 apps अवेलेबल है मेरे फ़ोन में, तो उन सारे एप्लीकेशन को यहाँ पे स्कैन कर दिया है। स्कैन करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो कि बता रहा है बैटरी आपकी जो है वह सेव है, देर तक चलेगी। और app मैनेजर पे मैं क्लिक करता हूँ तो app मैनेजर पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे वो सारी एप्लीकेशन शो की जाती हैं जो मेरे फ़ोन में अवेलेबल हैं। मैं चाहूँ तो इन्हें अनइंस्टॉल भी कर सकता हूँ आसानी से।
तो जैसा कि मैं कैरम एमपीएल वाले गेम्स को अनइंस्टॉल करना चाहता हूँ तो अनइंस्टॉल पर क्लिक करके ओके पे मैं क्लिक करूँगा तो वो अनइंस्टॉल हो जाएगा। अनइंस्टॉल होने के बाद थोड़ी बहुत एड्स वगैरह आ सकती हैं इस app में, क्योंकि ये एप्लीकेशन जो है फ्री एप्लीकेशन है इसी वजह से। तो मैं इसे क्लोज करता हूँ। सिस्टम app जितने भी होगी मेरे फ़ोन में वो यहाँ पे शो की जाती है, मतलब कि जो भी फ़ोन के अंदर से पहले से ही होंगे apps. और नीचे आप देखो यहाँ पे फाइल हाइडर का ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक कर अपने फ़ोन की कोई भी फ़ाइल को हाइड कर सकते हो जिससे आपके फ़ोन में नहीं रहेगी। मान के चलो कि अगर कोई फ़ोटो है या वीडियो है उसे हाइड करना चाहते हो तो इसी फोल्डर में आप आसानी से हाइड कर सकते हो, जिससे कोई भी फ़ोटोज़ हो गया वीडियोज़ हो गया वो नहीं आपके फ़ोन में रहेगी। प्लस पे क्लिक करना है और यहाँ से आप कोई भी फ़ाइल को हाइड कर सकते हो, जैसा मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ चिंगारी को। अब मैं यहाँ पे चिंगारी को ले लेता हूँ और टिक पे क्लिक करता हूँ। तो चिंगारी एक एप्लीकेशन जो कि शॉर्ट एप्लीकेशन है जिसमें टिकटॉक की वीडियोस होती है, वैसी एप्लीकेशन है। तो मैं उस फाइल को हाइड करता हूँ। तो मैंने उस पर क्लिक कर दिया है। सॉरी गाइज, काम नहीं किया। तो फिर से मैं इसे खोलूँगा और यहाँ पे टिक करूँगा, टिक पे फिर से मैं क्लिक कर दूँगा। इस बार देखते हैं कि अगर हो जाता है तो अच्छी बात है, अगर ना भी हुआ तो कोई बात नहीं। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि ऐड नहीं हुआ है। अब पता नहीं किस वजह से ऐड नहीं हुई है तो मैं आप लोगों को नहीं बता सकता, लेकिन ये अच्छे से काम नहीं कर रही है। तो आप लोग सावधानी से ही यहाँ पे कोई भी फाइल हाइड कीजिएगा, वरना हाइड ना भी हुआ तो बहुत ज़्यादा बेकार हो जाएगा। नीचे से आप लोग सेकंड वाले पे आओगे तो वही मिलता है व्हाट्सअप क्लीनर, जहाँ पे आप लोग audio video images profile pictures wallpaper voice notes document databases की सारी यहाँ पे रिकॉर्ड देख सकते हो। उसके बगल में आप आते हो यहाँ पे आप लोगों का कॉइन रिवॉर्ड मिलता है। जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो मेरे पास अभी जीरो गोल्ड है। नीचे आते हो अगर कोई भी एड्स देखते हो तो आपको 5000 गोल्ड कॉइन्स मिल जाएगा। कोई भी टास्क यहाँ पे कंप्लीट करते हो तो आप लोगों को कॉइन्स वगैरह मिल जाते हैं। जैसे कि मैं वीडियो वॉच करूँगा तो हर बार मेरे को 500 गोल्ड कॉइन्स मिल जाएगा। अगर मैं कोई भी इमेज देखूंगा तो 100 यहाँ पे गोल्ड कॉइन्स मिल जाएगा। ऐसे गेम खेल कर भी मैं यहाँ से कुछ गोल्ड कॉइन्स इकट्ठे कर सकता हूँ। और इसी के साथ मैं फोर्थ वाला पाता हूँ तो यहाँ पे मेरे को मिल जाती है पावर सेव और ज़्यादा कुछ भी नहीं है। तो गाइज अगर आपको भी swift Booster 2021 अच्छी लगती है तो डाउनलोड कर सकते हो, ना भी अच्छी लगी तो कोई बात नहीं। अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर सकते हो, चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। इस app की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा, अगर डाउनलोड करना हो तो जाकर डाउनलोड भी कर सकते हो। तो गाइज मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।